नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, जेईई मेन 2019 का पेपर है। The major product of the following reaction is. देखिए अब आपके पास यहाँ पे बेंजीन का डेरिवेटिव है, ब्रोमीन के साथ आप इसको ट्रीट कर रहे हैं, नॉर्मल ब्रोमीन। देखिए नॉर्मल ब्रोमीन इतनी स्ट्रांगली इलेक्ट्रोफिलिक नहीं होती कि बेंजीन पे अटैक कर सके, और अच्छी बात यह है कि किसी भी ऑप्शन में उन्होंने बेंजीन के ऊपर ब्रोमीन का अटैक करवाया भी नहीं है, that is good. But अगर मान लीजिए कोई ऑप्शन ऐसी होती जिसमें बेंजीन के ऊपर इन्होंने ब्रोमीन लगा दिया होता तो वो गलत आंस-, आंसर होता, because bromine benzene पे तब अटैक करेगा जब या तो बेंजीन पे कोई बहुत स्ट्रॉन्ग एक्टिवेटिंग ग्रुप लगाए लाइक ओ एच, एन एच टू, या बेंजीन को आपने Lewis acid F E B R three, ठीक है, A L B R three उसके साथ ऐड किया हुआ है। तो अकेला ब्रोमीन क्या करेगा, डबल बॉन्ड के अक्रॉस यहाँ पे ऐड करेगा। तो डबल बॉन्ड के अक्रॉस सबसे पहले क्या ब्रोमीन डायरेक्टली ऐड हो जाएगी? नो, सबसे पहले बनेगा यहाँ पे इंटरमीडिएट ब्रोमोनियम आयन, ठीक है, साइक्लिक 3 मेंबर यहाँ पे ये रिंग सा बनेगा, तो this is called bromonium ion, ये बन गया। अब अगले स्टेप में, क्योंकि अब देखो हमारे पास क्या था, बी आर टू टूटेगा बी आर पॉजिटिव और बी आर नेगेटिव में, तो ये जो बी आर पॉजिटिव था ये तो अटैक कर गया डबल बॉन्ड पे, पर बी आर नेगेटिव अभी अवेलेबल है। तो अगले स्टेप में हमारे पास बी आर नेगेटिव भी अटैक करने के लिए और इथेनॉल भी है, पर नेक्स्ट स्टेप में क्योंकि they have typically clearly mentioned ethanol, तो इसका मतलब होगा कि नेक्स्ट स्टेप में ethanol as a nucleophile attack करेगा, और इथेनॉल अगर अटैक करेगा तो इन दोनों में से किस पोजीशन पे अटैक करे, अब सोचो कहाँ करेगा। देखिए मान लो बच्चे इन दोनों में से दोनों कार्बन पे अगर कार्बोकैटायन बनता तो ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन कहाँ बनता, यहाँ पे या यहाँ पे? तो आप दिमाग लगाइए सर ये वाली पोजीशन बेंजाइलिक पोजीशन है, अगर यहाँ पॉजिटिव चार्ज आएगा तो वो बेंजीन के साथ स्टेबलाइज होगा, तो कार्बोकैटायन सर यहाँ पर ज़्यादा स्टेबल बनता। पर अब मैं पूछ रहा हूँ क्या कार्बोकैटायन बनेगा? नहीं, कार्बोकैटायन बनेगा तो नहीं, बट अटैक करते समय आपको ये सोचना है कि अगर कार्बोकैटायन बनता तो कहाँ बनता, और वहाँ पर अटैक करना है आपको, ठीक है। तो आपने इस पोजीशन पे अटैक किया न्यूक्लियोफाइल ने, ये वाला बॉन्ड शिफ्ट कर जाएगा ऊपर like this, and you will see, और क्योंकि ये बैक अटैक है तो इथेनॉल और ब्रोमीन ऑपोजिट ऑपोजिट साइड में अटैच होंगे, ठीक है। तो मान लीजिए यहाँ पे ई टी ओ एच से फाइनली एच पॉजिटिव निकलने के बाद ओ ई टी यहाँ लग गया, तो ब्रोमीन यहाँ पे लगेगा, एंड इनकी जो डायरेक्शंस होंगी वो बिल्कुल ऑपोजिट होंगे, मतलब ये एंटी ओरिएंटेशन में होंगे, एंड दोनों ही पोजीशन जो है आपकी वो कायरल सेंटर है, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर आपके पास क्या रहेगा, fourth option, D option is the answer.